मैं हूं सत्य प्रकाश और आप जुड़े हैं लीगल BOUNDARY न्यूज़ मैगजीन के यूट्यूब चैनल के साथ। मल्टी स्टोरी सोसाइटी की एक बड़ी समस्या है कि वहाँ Builder की मनमर्जी बहुत होती है और स्पष्ट कारण है कि ऐसी सोसाइटीज़ में न्यूक्लियर फैमिली या वैसे फैमिली होते हैं जो न्यू जनरेशन के होते हैं और वह अपने लाइफ स्टाइल या अपने लाइफ में कोई पंगा नहीं लेना चाहते हैं और इसका अंदाज़ा Builder बड़ी आसानी से लगा लेते हैं और इसी का फ़ायदा उठाते हुए उस जो local civic bodies, local authorities होते हैं उनके साथ अपने कनेक्शन इस्टेब्लिश कर लेते हैं और सोसाइटी के रेसिडेंट को परेशान करते हैं। आज मैं इन सब विषयों पे बात करूंगा कि आखिर इस आ, सारी समस्याओं से निपटने के क्या तरीके हैं और कैसे एक आ, सोसाइटी में अच्छे तरीके से सिविक कम्युनिटीज़ को इम्प्रूव करके कैसे एक हेल्दी इन्वायरमेंट बना के और एक सोसाइटीज़ को अच्छे तरीके से डेवलप करने के लिए जो रेसिडेंट, जो न्यूक्लियर फैमिली है वो बड़े आसान तरीके से सोसाइटी में AOAs और RWAs बना सकते हैं। आज मैं इन सब विषयों पे चर्चा करूंगा। उत्तर प्रदेश में कई कानून हैं, जैसे the Uttar Pradesh Apartment Promotion of Construction Ownership and Maintenance Act 2010, जिसे हिंदी में उत्तर प्रदेश अपार्टमेंट निर्माण, स्वामित्व और रख रखाव का संवर्धन अधिनियम 2010 के रूप में जानते हैं। मैं दो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं जिस पर चर्चा करूंगा। Allottee, जिसका अर्थ है वैसे व्यक्ति से जिसको अपार्टमेंट दी गई है, अर्थात फ्लैट ओनर, और दूसरा है बिना बिके फ्लैट के मामले में प्रमोटर या उसके नॉमिनेटेड व्यक्ति Uttar Pradesh Apartment Promotion of Construction Ownership and Maintenance Act 2010 के तहत Section 3E के अनुसार association of apartment owners means सभी रेसिडेंट जिनके नाम से फ्लैट है या उनके द्वारा बनाया गया RWA या AOA। इलहाबाद हाई कोर्ट ने 2013 में Olive Country Apartment Owners Association Versus State of Uttar Pradesh में स्पष्ट कहा कि राज्य में लागू दो कानून Real Estate Regulation Development Act 2016 और UP Apartment Act 2010 और साथ ही Uttar Pradesh Apartment Promotion of Construction Ownership and Maintenance Act 2010 सहित अन्य bye laws है, परंतु जो कानून की मूल भावना में है वह पूरा नहीं हो रहा और ऐसी परिस्थिति में कोर्ट चुप नहीं रह सकता और लगातार न्यायालय के समक्ष Builder और बायर के बीच में विवाद कोर्ट में आ रहे हैं और Builder के इंटरफेरेंस बहुत अधिक है। ऐसी परिस्थिति में Builder को जो एग्रीमेंट है उसको स्ट्रिक्टली कंप्लायंस करने के लिए टेक्निकल सेल ऑनगोइंग प्रोजेक्ट पे रेरा के सुपरविजन में बनेगी। रेरा का सेक्शन 11 ही स्पष्ट है कि RWA AOA का गठन Builder जो सोसाइटी में रेसिडेंट रह रहे हैं उनके प्रॉपर कंसल्टेंसी के साथ करवाने में मदद करेगा और Builder उसमें कोई बाधा उत्पन्न नहीं करेगा। यह तब होगी जब Builder प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेज से रिलेटेड सभी डॉक्यूमेंट को कंसर्न अथॉरिटी से ऑब्टेन कर लेगा। रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस क्या होगी, या फर्म्स या सोसाइटी रजिस्ट्रेशन Act के तहत स्टेट की रूलिंग के तहत रजिस्टर्ड करके जो अपने नियम बनाए जाएंगे इसको रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। इसके बायलॉज को बिना टू थर्ड मेजोरिटी को चेंज नहीं कर सकते हैं। कौन और कैसे रजिस्टर्ड करवा सकते हैं? Allottee एक एसोसिएशन बनाकर इसको रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। हाई कोर्ट ने Olive Country के मामले में साफ कर दिया है कि अगर Builder कोई बाधा डालता है तो Allottee सीधे इसको रजिस्टर्ड करवा सकते हैं और Builder इसमें एक मेंबर होगा और वह अपनी लाइबिलिटी को पूरा करेगा। Builder को एक माह का नोटिस देकर Allottee इसको रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। अगर कोई डिस्प्यूट रजिस्ट्रेशन से संबंधित विवाद किया जाता है तो हाई कोर्ट ने साफ कहा है कि रजिस्ट्रार चीट फंड इसका कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होगा, वह रजिस्ट्रेशन से मना नहीं कर सकता है। रजिस्ट्रार, डिप्यूटी रजिस्ट्रार और सब registrar under the societies registration act rights of apartment owners क्या है इसके बारे में बताता है। प्रत्येक व्यक्ति जिसे कोई अपार्टमेंट बेचा जाता है या अन्यथा प्रमोटर द्वारा हस्तांतरित किया जाता है, इस अधिनियम के अन्य प्रावधानों के अधीन इस प्रकार के बेचे गए अन्यथा उसे हस्तांतरित किए गए अपार्टमेंट के स्वामित्व और कब्जे का हकदार होगा। वह आम क्षेत्रों और सुविधाओं में सभी चीज़ को यूटिलाइज करने का मालिक होगा, हकदार होगा। और इस तरह के सभी मामले जो सोसाइटी से रिलेटेड हो उसमें वह पार्टिसिपेट कर सकता है। साथ ही सोसाइटी द्वारा कोई भी ऐसी चीज़ जो किसी बाहर के लोगों को दी जाती है, जैसे क्लब अगर रेंट पे दी जाती है तो उससे जो भी रेंट आएगा वो यूनियन के जो यूनियन है उसके माध्यम से सोसाइटी के फंड में जमा होगी और ये सोसाइटी के इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी लोगों के वेलफेयर पे यूज होगी। और रेसिडेंट जो है सभी चीज़ जैसे कॉमन एरिया की दीवार है, छत है, पार्क है, सीढ़ी है, बालकनी है, सारी चीज़ें, बेसमेंट है, पार्किंग एरिया है, गार्डन है, इसमें बिना बाधा का कोई भी रेसिडेंट इसको एंजॉय कर सकता है। और अगर किसी को इंटरफेयर की जाती है तो वो क्रिमिनल कोर्ट भी जा सकता है और साथ-साथ कंसर्न अथॉरिटीज़ को भी बता सकता है कि इसमें इंटरफेरेंस की जा रही है, उसके लिए उसको राइट्स दिए गए हैं। इसके अलावा lift, tank, motor, cable pipe, gas, बिजली, कंप्रेशर या जितनी भी सिविक सर्विसेज से related, internet, fire cable, television से रिलेटेड कोई भी वायर या किसी भी चीज़ को कहीं पे भी इसमें किसी की इंटरफेरेंस नहीं होगी कि कोई किसी को रिस्ट्रिक्ट कर रहा है या कोई किसी को रोक रहा है कि आप घर पे छतरी नहीं लगा सकते, आप ये नहीं कर सकते। ये पूरी फ्री है, कंप्लीटली आप आ, की जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है और Olive Country के मामले में इलहाबाद हाई कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि किसी भी प्रकार की इंटरफेरेंस सोसाइटी के रेसिडेंट के लाइफ में नहीं होगी, एक्सेप्ट अगर कोई रेसिडेंट जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर अप्रूव्ड है उसमें कोई चेंजेज करता है, वैसे कंडीशन में Builder उसको रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, उसके खिलाफ एक्शन ले सकता है। इसके अलावा कोई भी इंटरफेरेंस उनके लाइफस्टाइल, उनके आ, जो बेसिक एम्यूनिटीज़ है उसको यूटिलाइज करने में वह नहीं कर सकता है। अगले अंक में मैं बताऊंगा कि जो AOAs है उनके फंक्शंस क्या है और RWAs के फंक्शंस क्या है और इसको बड़ी आसानी से कैसे आप रजिस्टर्ड करा सकते हैं, इसके जो टेक्निकल प्रोसेस है उसके बारे में मैं जिक्र करूंगा। आप लीगल BOUNDARY के यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।